दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में मैं कंप्यूटर क्वेश्चन सीरीज़ का पार्ट टू लेकर आया हूं। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों कल अपन ने देखा था कि विंडोज़ टेन में कोर्टाना क्या है, यहाँ तक कि क्वेश्चन अपन ने देख लिए थे, ठीक है। आज अपन देखते हैं इसके आगे क्वेश्चन। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना कि विंडोज़ टेन में गणितीय समस्याएं, हस्तलिखित गणितीय समीकरण, डॉक्यूमेंट और प्रेजेंटेशन बनाने के लिए किस ऑप्शन का उपयोग किया जाता है। दोस्तों ये computer_teacher के लिए भी इम्पोर्टेंट है, तो आप वीडियो पूरा देखिए और ध्यान से देखिए। दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो नीचे लिखा हुआ देखिए, मैथ इनपुट पैनल, इसका राइट आंसर हो जाएगा। मैथ इनपुट पैनल के जरिए आप हाथ से लिखकर भी जो गणितीय समीकरण है और जो भी चीज़ है उसको हाथ से लिख सकते हैं अपना, अगर टच स्क्रीन जो मॉनिटर है तो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, विंडोज़ टेन में, विंडोज़ टेन में किसी भी ऑब्जेक्ट का स्क्रीनशॉट या स्निप कैप्चर करने और उसे शेयर करने के लिए किस टूल का उपयोग किया जाता है। दोस्तों इसका मतलब है कि आप कंप्यूटर में जो विंडो टेन हो अगर, तो उसमें आप स्क्रीनशॉट कैसे ले सकते हैं, तो इसके लिए आपको स्निपिंग टूल नामक जो सॉफ्टवेयर है उसका यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विंडोज़ टेन में, विंडोज़ टेन में brightness, volume, battery status, wireless network, screen rotation, external display, sync centre के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा विंडोज़ मोबिलिटी सेंटर का। इसके ज़रिए आप इन सब चीज़ों की जो सेटिंग है वो चेंज कर सकते हैं, उसमें कोई परिवर्तन कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना कि विंडोज़ टेन में नई ड्राइंग बनाने, पिक्चर मैनेज करने और पिक्चर फाइल को अन्य फॉर्मेट में बदलने के लिए किस प्रोग्राम का उपयोग किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ड्राइंग टूल का, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ड्राइंग टूल। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना कि विंडोज़ टेन का कौन सा टूल अनावश्यक फाइलों को डिलीट या मैनेज करता है। अनावश्यक फाइल यानी जिन क-, फाइलों का कंप्यूटर में यूज़ नहीं हो रहा है तो उनको मैनेज या डिलीट कैसे कर सकते हैं। इसके लिए आपके जो कंप्यूटर उसमें डिस्क डिफ्रैगमेंटर और डिस्क क्लिप नामक सॉफ्टवेयर होते हैं, तो उनका यूज़ करके आप जो अनावश्यक फाइल हैं उनको आप रिमूव कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डॉट डॉट एक डेटा का समूह होता है जिसे एक नाम दिया जाता है और उसे डिस्क पर फोल्डर में स्टोर किया जाता है। यानी क्या चीज़ है वो जिसका जो डेटा का समूह होता है उसका नाम होता है और उसको डिस्क में फोल्डर में सेव किया जाता है। तो उसका राइट आंसर हो जाएगा फाइल। फाइल होती है एक डेटा का समूह होता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डिस्क में डिस्क में एक नामित स्थान जहां फाइलों को संग्रहित किया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फोल्डर। आप जानते हैं कि कोई भी कंप्यूटर में कोई फाइल को सेव करते हैं तो कहाँ करते हैं, फोल्डर में तो करते हैं ना, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, एक फाइल या फोल्डर, एक फाइल या फोल्डर को स्थायी रूप से डिलीट करने के लिए, स्थायी रूप से, इसका मतलब ये होता है कि जो चीज़ अपन डिलीट कर रहे हैं वो रिसाइकिल बिन में नहीं जाए, ठीक है, इसलिए स्थायी रूप लिखा हुआ आ रहा है। करने के लिए किस कुंजी का उपयोग किया जाता है, यानी किस शॉर्टकट की का यूज होता है, तो शॉर्टकट की है शिफ्ट प्लस डिलीट। अगर आप सिर्फ डिलीट दबाओगे तो वो फाइल है जो पहले रिसाइकिल बिन में जाएगी और फिर आपको वहाँ से हटानी पड़ेगी उसको। लेकिन अगर आप शिफ्ट प्लस डिलीट प्रेस करोगे तो फाइल सीधी हट जाएगी, हमेशा के लिए हट जाएगी, उसको आप रिकवर नहीं कर सकोगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विंडोज़ टेन में वर्ड पैड चलाने के लिए रन कमांड में क्या टाइप करना होगा, ठीक है। अगर आप वर्ड पैड ओपन करना चाह रहे हो विंडो टेन में तो उसका जो शॉर्ट में आप क्या टाइप करो, रन कमांड क्या होगी उसकी, तो उसकी रन कमांड होगी राइट डॉट ई एक्स ई या word pad dot E X E. अगर आप विंडो बटन प्लस में आर प्रेस करके ये टाइप करोगे और एंटर प्रेस करोगे तो ऑटोमेटिक वर्ड पैड ओपन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विंडोज़ टेन का कौन सा फीचर आपके सिस्टम को वायरस से सुरक्षित रखता है, यानी कौन सा जो सॉफ्टवेयर है जो आपके कंप्यूटर को वायरस से सुरक्षित रखता है, तो उसका जो नाम है विंडोज़ डिफेंडर और विंडोज़ फायरवॉल। ये आपके कंप्यूटर में वायरस नहीं आने देते। अगर वायरस आ भी जाता है तो आपको सूचित कर देते हैं कि इस फाइल में वायरस है, आप इसको डाउनलोड मत कीजिए, और अगर आप डाउनलोड करते हो तो इसमें आपको रिस्क है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम मल्टीटास्किंग नहीं है। मल्टीटास्किंग का मतलब होता है कि एक साथ एक से अधिक काम नहीं हो सकते, ठीक है, तो वो है एम एस डॉस। आपने देखा होगा कि एम एस डॉस में, एम एस डॉस का मतलब होता है माइक्रोसॉफ्ट डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, तो इसमें आपको टाइप करके कमांड देनी होती है, ठीक है। इसमें माउस का यूज़ नहीं होता है, कीबोर्ड के जरिए आपको कमांड देनी होती है। कोई भी चीज़ ओपन करनी है, कोई फोल्डर फाइल ओपन करना है तो आपको टाइप करके कमांड देनी होगी, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, जब आप, जब आप एक डायरेक्टरी को एक स्थान से दूसरे स्थान पर मूव करते हैं तो डायरेक्टरी की सभी फाइलें और सब डायरेक्टरी स्थानांतरित हो जाती हैं। सॉरी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब आप एक डायरेक्टरी को एक स्थान से दूसरे स्थान पर मूव करते हैं तो क्या होता है? डायरेक्टरी की सभी फाइल और सब डायरेक्टरी स्थानांतरित हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा फायरवॉल का एक प्रकार नहीं है? तो दोस्तों ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, इसलिए अपन छोड़ देते हैं क्योंकि इसमें ऑप्शन पूछ रहा है। और वैसे अगर आप देखना चाहो तो स्टोन फायरवॉल इसका राइट आंसर हो जाएगा, लेकिन इस ये जो क्वेश्चन है इसमें ऑप्शन होने चाहिए थे, लेकिन मैंने जो सीरीज है इस सीरीज में ऑप्शन नहीं दिए गए हैं, ठीक है। अपन नेक्स्ट देखते हैं। जो अपन नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विंडोज़ टेन में, विंडोज़ टेन में रिसोर्सेज मैनेज करने के लिए, विंडोज़ टेन में रिसोर्स, रिसोर्सेज मैनेज करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एडमिनिस्ट्रेटिव टूल का उपयोग किया जाता है रिसोर्सेज मैनेज करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्क्रीन को कॉपी यानी प्रिंट करने हेतु किस कुंजी का प्रयोग किया जाता है? तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रिंट स्क्रीन, आप जो बटन है उसको प्रेस करके स्क्रीन की प्रिंट कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विंडोज़ महत्वपूर्ण फाइलों को कहाँ स्टोर करती है? विंडोज़ महत्वपूर्ण फाइलों को कहाँ स्टोर करती है? रूट डायरेक्टरी में, ठीक है। कहाँ करती है? रूट डायरेक्टरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना कि टास्क मैनेजर को एक्सेस करने के लिए किस कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो अगर आप टास्क मैनेजर ओपन करना चाह रहे हो तो आपको control plus alt plus delete press करना होगा, ठीक है, तब टास्क मैनेजर ओपन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विंडोज़ टेन में सिक्योरिटी सेटिंग, नेटवर्क और इंटरनेट यूज़र अकाउंट बनाना, बैकग्राउंड या थीम बदलना आदि के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो इन सब के लिए किसका उपयोग किया जाता है? कंट्रोल पैनल का उपयोग किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कंट्रोल पैनल। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विंडोज़ टेन का एक प्रशासनिक टूल नहीं है। विंडोज़ टेन का एक प्रशासनिक टूल नहीं है, जिसका राइट आंसर हो जाएगा डिस्क क्लीनअप। डिस्क क्लीनअप है इसका जो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं कि कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम मल्टीटास्किंग को वास्तव में लागू नहीं करता। तो वास्तव में जो एम एस डॉस है जो इसको लागू नहीं करता है, इसमें आप एक बार में एक ही काम कर सकते हो। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, ऐसी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और कोई भी सुझाव हो तो हमें कमेंट ज़रूर करें, ठीक है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।